नमस्कार, मेरे इस चैनल share Knowledge Pune में आपका स्वागत है। जी हाँ, आज मैं एक ऐसा शेयर लेके आया हूँ जो कि आने वाले समय में आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। जी हाँ, मैं बहुत ही कम वीडियो बनाता हूँ, मैं उन्हीं शेयर को ऊपर वीडियो बनाता हूँ जो आने वाले समय में आपको अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। तो गाइस देखिए, इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है वो नौ हज़ार पाँच सौ पिचासी करोड़ के आसपास का है, जो कि काफ़ी शानदार है। इस कंपनी का जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये का, ये काफ़ी शानदार है। और इस कंपनी का जो करंट मार्केट प्राइस है वो अड़तीस रुपये के आसपास का है। जी हाँ, ये कंपनी का हम चार्ट देख लेते तो देख सकते हैं काफ़ी शानदार रिटर्न दिए कंपनी ने छः महीने के अंतराल में। या इस कंपनी का जो हम क्वार्टरली प्रॉफिट देखते हैं तो आप देख सकते हैं हर एक कंपनी ने लॉस बुक किया था, बट इस क्वार्टर में कंपनी ने एक सौ चौहत्तर करोड़ के आसपास का प्रॉफिट बुक किया, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन बन जाते हैं इस कंपनी के लिए। इस कंपनी का जब हम ईयरली प्रॉफिट देखते हैं तो आप देख सकते हैं ये कंपनी टोटली निगेटिव में है। देख सकते हैं हर एक साल में कंपनी ने लॉस बुक किया है, ठीक है। इसके बाद इस कंपनी का जो हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं इस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छा है, जो कि सेवेंटी परसेंट के आसपास का है। इससे पहले ये प्रमोटर हिस्सा यहाँ पर सिक्सटी एट सिक्स परसेंट के आसपास हुआ करता था, वहीं अब सेवेंटी के आसपास हो चुका है, यानी प्रमोटर अपने स्टेक को इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो ये एक पॉजिटिव साइन बन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी प्रमोटर कौन है। जी हाँ, इसकी प्रमोटर है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। जी हाँ, ये इसमें ये एक सरकारी कंपनी है, ठीक है। अब मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ये शेयर आने वाले समय में आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। जी हाँ, जी हाँ, आप देख सकते हैं ये इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन का शेयर है। आप देख सकते हैं ये छः महीने में कितने अच्छे रिटर्न दे चुका है। जी हाँ, ये रेलवे सेक्टर को ये कंपनी फाइनेंस करती है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं इस कंपनी ने लास्ट सिक्स मंथ के अंतराल में। इसके बाद जब हम आईरेडा इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी की हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं दो तीन महीने पहले ही इस शेयर का आईपीओ आया था, मात्र बत्तीस रुपये के आसपास ये था। अब जाके ये वन फोर्टी एट रुपीज़ के आसपास पहुंच चुका है। तो अब जब हम इसका मैक्सिमम चार्ट देखते हैं तो उसने देखिए एक सौ सैंतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया, तो ये काफ़ी पॉजिटिव साइन बन जाते हैं। उसी तरह से ये दोनों कंपनी किसी न किसी सेक्टर को फाइनेंस करती हैं, तो वैसा ही एक कंपनी है जिसको हम बोल सकते हैं ifci. जी हाँ, ये कंपनी भी छः महीने पहले जहां ये ग्यारह रुपये बारह रुपये के आसपास ये ट्रेड करती थी, वहीं अब जाके ये थर्टी एट रुपीज़ के आसपास पहुंच चुकी है। यानी कहीं ना कहीं ये कंपनी भी एक अच्छे रिटर्न देने की गारंटी दे सकती है। ठीक है, तो अगर आपको ये शेयर अच्छा लगता है तो आप भी इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रख सकते हैं। जी हाँ, ये मेरी रिकमेंडेशन नहीं है, आप भी इसके ऊपर थोड़ी स्टडी जरूर कीजिएगा, इस उसके बाद ही आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। जी हाँ, ये शेयर भी आने वाले समय में 50 से 60 रुपये के आसपास ट्रेड कर सकता है। जी हाँ गाइस, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक ईजिली पहुंच जाए। Thank you guys.